Hello and नमस्ते to everyone, welcome to Online Study Point. Polity हम कर रहे हैं और आज का इसमें हमारा टॉपिक है संविधान के विदेशी स्रोत। विदेशी संविधानों से हमने क्या-क्या लिया है, अपने संविधान में शामिल किया है, उसके बारे में आज देखेंगे। लेकिन एक चीज़ मैं पहले आपको बता दूं कि our constitution is not borrowed. ऐसा क्यों? क्योंकि संविधान जो हमारा है सबसे अलग है, अनोखा है और मैं कहूँगी कमाल का है। हमारे संविधान निर्माताओं ने 60 से अधिक संविधानों का, अलग-अलग देशों के संविधानों का अध्ययन किया और जो जो ज़रूरी चीज़ें थी अपने संविधान में ऐड की। लेकिन ऐसा नहीं है कि जैसी, आ, उन्होंने पढ़ा उनमें वैसे ही उठा के रख दिया अपने संविधान में, बिल्कुल भी नहीं। उन्होंने अध्ययन किया, पूरा स्टडी की, उसके बाद देखा कि हमारी कंट्री में क्या फॉलो हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, और अगर कुछ चेंज करके फॉलो कर सकते हैं तो वो भी किया। तो इसलिए इसको हम बोरोड संविधान नहीं कह सकते हैं। और ये भी तो देखिए कितने दूरदर्शी लोग थे वो जो संविधान निर्माता थे कि उन्होंने उस टाइम पर ऐसा संविधान बनाया जिसको हम आज भी थोड़ा बहुत चेंजेस होता रहता है, वो तो समय की मांग है, है ना, चेंजेस होना, लेकिन ब्रॉड चेंज कभी नहीं हुआ और उसको हम आज भी फॉलो कर रहे हैं उसी तरह से। तो ये बहुत अच्छी बात है संविधान की। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले भारत शासन अधिनियम 1935, इसकी बात क्यों कर रहे हैं हम? आप लोगों को पता होगा, पढ़ा भी होगा आप लोगों ने कि जब ब्रिटिश राज था तो कई सारे अधिनियम एक्ट लाते रहते थे वो, जैसे 1909 का अधिनियम है, 1919 का अधिनियम था, ऐसे 1935 का अधिनियम आया था और इसको एक बहुत महत्वपूर्ण अधिनियम माना जाता है क्योंकि इसमें बहुत सारे प्रावधान भारत के लिए ऐसे बनाए गए थे, ऐसे, अ, कानून बनाए गए थे जिनको हमने बाद में चल के अपने संविधान में शामिल किया। और इसीलिए 1935 का जो अधिनियम था इसमें से हमारे आज के संविधान का 70% हिस्सा है। ठीक है, मतलब 70% जो हमारा संविधान है वो 1935 का अधिनियम ही है। बाकी जो 30% है वो हमने बाकी अलग-अलग चीज़ें कुछ ऐड की। और ये संघीय तंत्र, राज्यपाल का कार्यालय, न्यायपालिका, लोक सेवा आयोग, ये इस 70% के अंदर ही आते हैं। ठीक है, तो अगर आपसे पूछा जाए कौन सा ऐसा अधिनियम है जिस, अम, अम, जिसका हमारे संविधान पर सबसे ज़्यादा प्रभाव है, तो वो है 1935 का अधिनियम। फिर ब्रिटिश संविधान से हमने क्या-क्या लिया, क्योंकि ब्रिटिश का शासन ही था हमारे यहाँ पर, और क्योंकि शासन था तो शासन प्रणाली जो हमारे यहाँ पर है, जो राजनीतिक रूप है संविधान का, वो सारा प्रेरित है ब्रिटिश संविधान से, जिनमें संसदीय शासन प्रणाली आ जाती है, विधि का शासन आता है, विधायी प्रक्रिया, एकल नागरिकता, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एकल नागरिकता बिल्कुल याद रखिएगा। हमारे यहाँ पर कैसी नागरिकता है? एकल नागरिकता है। हम नागरिक कहाँ के हैं? भारत के। अगर हम किसी स्टेट में रह रहे हैं, यूपी में, दिल्ली में, मध्य प्रदेश में, बिहार में, कर्नाटक में, केरल में, कहीं भी रह रहे हैं, तो हम उस स्टेट के नागरिक नहीं हैं, हम नागरिक हैं तो सिर्फ भारत के। वहीं अगर हम कंपेयर करते हैं अमेरिका से, तो अमेरिका में एक व्यक्ति अगर किसी स्टेट में रह रहा है तो वो उस, उस स्टेट का भी नागरिक है, साथ में वो अमेरिका का भी नागरिक है। ठीक है, तो वहाँ दोहरी नागरिकता है, हमारे यहाँ एकल नागरिकता है। और कहाँ से प्रेरित है? ब्रिटिश संविधान से प्रेरित है ये। इसके अलावा मंत्रिमंडल प्रणाली और जो हमारी पांच रिट हैं, बंदी प्रत्यक्षीकरण भी उसमें एक है, वो भी यहीं से प्रेरित है। संसदीय विशेषाधिकार, संसद, विधानमंडल, क्योंकि मैंने बताया कि शासन प्रणाली पूरी यहीं की मिलेगी, तो इसीलिए संसद की जो है, जैसे कि दो सदन हैं संसद में, लोकसभा राज्यसभा, उसी तरह ब्रिटिश के भी हैं, तो वो सारी वहीं से प्रेरित है। और इसके अलावा नाम मात्र की कार्यपालिका। और क्या क्या है? न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया, विधि के समक्ष समानता, अनुच्छेद चौदह में जो दिया गया है, विधि के समक्ष समानता, विधि मतलब कानून, कानून के समक्ष सभी समान हैं, है ना। कानून किसी किसी भी इंसान को छोटा या बड़ा नहीं मानेगा, कानून के सामने सब समान है। तो ये भी ब्रिटिश संविधान से ही प्रेरित है। और इसके अलावा लोकसभा और विधानसभा के प्रति मंत्रिमंडल का सामूहिक उत्तरदायित्व, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये भी ब्रिटिश संविधान से ही प्रेरित है। फिर नेक्स्ट है अमेरिकी संविधान। अब इससे क्या क्या हमने ग्रहण किया है, लिया है, तो सबसे पहले और बहुत इंपॉर्टेंट मूल अधिकार, मौलिक अधिकार या फिर फंडामेंटल राइट्स जिनको हम एंजॉय करते हैं। फिर है न्यायपालिका की स्वतंत्रता। ये प्रेरित तो है अमेरिकी संविधान से, लेकिन ये चीज़ याद रखिएगा, न्यायपालिका अमेरिका में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, बहुत ज़्यादा। भारत में इतना स्ट्रांग नहीं है, मतलब भारत में न्यायपालिका ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा रिस्पेक्टेड है और स्ट्रांग भी है, लेकिन अगर न्यायपालिका कभी भी अपने अधिकार क्षेत्र से ज़्यादा बढ़ने की कोशिश करती है तो संसद उसको कंट्रोल करने का काम करती है। मतलब ये सारी जो पिलर्स हैं हमारे लोकतंत्र के, कौन-कौन से पिलर्स हैं? कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका। ये तीनों ही एक दूसरे को कंट्रोल करने का काम भी करते हैं और एक दूसरे के काम में टांग भी नहीं अड़ाते। एक कोई ज़्यादा शक्तिशाली बनने की कोशिश करता है तो दूसरा उसको रोकता है। लेकिन अमेरिकी संविधान में न्यायपालिका बहुत स्ट्रांग है, हमारे भारत में उतनी स्ट्रांग नहीं है। कंट्रोल और समन्वय का काम करती हैं सारी संस्थाएं, ठीक है, लेकिन फिर भी न्यायपालिका स्वतंत्र है सबसे। तो ये हमने विशेषता अमेरिकी संविधान से ली है। इसके अलावा न्यायिक पुनरावलोकन का सिद्धांत। न्यायिक पुनरावलोकन क्या होता है? जो न्यायपालिका है, अगर कोई डिसीजन दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, तो बाद में अगर उसी तरह का कोई केस आता है तो परिस्थितियों के अनुसार सुप्रीम कोर्ट अपने ही डिसीजन को वापस सोच सकती है और उसको चेंज भी कर सकती है, ठीक है। अगर सुप्रीम कोर्ट को ऐसा लगे कि पहले वो जो डिसीजन लिया गया था वो ठीक नहीं था, अभी इस वाले केस में उस डिसीजन को हमें चेंज करना चाहिए, तो वो भी कर सकती है। आपने जैसे कि वो बेसिक स्ट्रक्चर वाला जो देखा होगा मामला, उसमें कई सारे केसेस के बाद वो अवधारणा सामने आई थी ना बेसिक स्ट्रक्चर की। तो इसी तरह से जैसे उस वाले केस में ऐसा हुआ था कि कई सारे केसेस आए, फैसला चेंज होता रहा, तो इसी को कहा जाता है न्यायिक पुनरावलोकन का सिद्धांत। फिर है लिखित संविधान। ये भी एक महत्वपूर्ण विशेषता है जो अमेरिकी संविधान से ली गई है। आ, ब्रिटिश संविधान भी बहुत बड़ा है, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हैं उसके अंदर, लेकिन वो लिखित नहीं है। लिखित मतलब जैसे हमारा संविधान आपने देखा होगा, पिक्चर देखी होगी उसकी, एक बुक की तरह है, उस बुक के अंदर सब कुछ दिया हुआ है, सारे आर्टिकल्स, पार्ट्स, शेड्यूल सब कुछ दिया हुआ है। ब्रिटिश संविधान लिखित है, लेकिन एक तो ब्रिटिश संविधान का ये है कि परंपराओं पर ज़्यादा बेस्ड है वो, और दूसरी चीज़ लिखित भी हैं चीज़ें, लेकिन इस तरह का कोई कंपाइलेशन नहीं है कि एक बुक वो उठाकर दिखा सकें कि देखो ये है हमारा संविधान। हम कर सकते हैं वो, है ना, हम अपने संविधान उठाकर बोल सकते हैं कि ये हमारा संविधान है। वो ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि कई सारी चीज़ें हैं लेकिन अलग अलग हैं वो, ठीक है, कंपाइलेशन कुछ नहीं है। अमेरिकी संविधान है, लिखित संविधान है ये, और अमेरिका की तरह ही हमारा संविधान भी लिखित संविधान है। फिर है उपराष्ट्रपति का पद, जो उपराष्ट्रपति का पद है ये भी अमेरिकी संविधान से ही प्रेरित है। फिर पुनरावलोकन ये हम यहाँ देख ही चुके हैं। राष्ट्रपति का महाभियोग जो होता है वो भी अमेरिकी संविधान से प्रेरित है। सर्वोच्च न्यायालय का संगठन, शक्तियाँ, अनुसूचित जाति और जनजाति के बारे में जो प्रावधान है, संविधान की सर्वोच्चता, संविधान की सर्वोच्चता ये तो सबसे ऊपर है ना हमारे यहाँ, संसद से भी और न्यायपालिका से भी ऊपर है। न्यायपालिका को एक्चुअली शक्तियाँ ही संविधान से मिलती है ना, तो सबसे ऊपर संविधान है। संविधान को सर्वोच्चता अमेरिकी संविधान से ही प्रेरित है। ब्रिटेन में संविधान सर्वोच्च नहीं है, ब्रिटेन में संसद सर्वोच्च है। ब्रिटेन की संसद के लिए कहावत है, अब तो कहावत भी खैर नहीं मानी जाएगी, लेकिन काफ़ी पहले की कहावत है कि ब्रिटेन की संसद इतनी शक्तिशाली है कि एक आदमी को औरत और औरत को आदमी बनाने के अलावा वो सब कुछ कर सकती है। क्योंकि साइंस ने तरक्की कर ली है तो अब तो ये भी कर सकती है संसद, लेकिन काफ़ी पहले की है। तो ये जो कहावत है ये दिखाती है कि ब्रिटेन ब्रिटेन की संसद सबसे ज़्यादा ऊपर है, सर्वोच्च है, ठीक है। लेकिन भारत में ऐसा नहीं, संसद सर्वोच्च नहीं है, न्यायपालिका उसको कंट्रोल करती है, कंट्रोल भी करती है, स्वतंत्र भी रहने देती है। हमारे यहाँ सर्वोच्च कौन है? संविधान, और किससे प्रेरित है? अमेरिका से। नेक्स्ट है संघात्मक शासन प्रणाली, ठीक है। फिर वित्तीय आपात, जो आपातकाल है उसमें वित्तीय आपात, ये अमेरिकी संविधान से प्रेरित है। और विधि का समान संरक्षण, ये अनुच्छेद चौदह अनुरूप ये इसमें दिया हुआ है, मतलब ये भी अमेरिकी संविधान से प्रेरित है। अभी आप यहाँ पर ये कंफ्यूज हो सकता है, हुए हों अगर आपको याद हो, हमने यहाँ देखा था विधि के समक्ष समानता, ये भी अनुच्छेद चौदह के अंतर्गत ही था। और यहाँ पर है विधि का समान संरक्षण। इन दोनों में फ़र्क क्या है? एक हमने लिया है ब्रिटिश संविधान से, एक लिया अमेरिकी संविधान से। पहली जो ये वर्ड है विधि के समक्ष समानता, मतलब कि जो विधि है, कानून है, कानून के समक्ष सभी समान है, है ना। अमीर हो या गरीब, दे, जो देश में रहने वाला इंसान, देश का नागरिक हो या विदेशी हो, सभी के साथ अगर आ, किसी व्यक्ति ने कोई अपराध किया है तो उसको एक ही नज़र से देखा जाएगा, कानून की नज़र से देखा जाएगा, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है? विधि का समान संरक्षण।
इसका सीधा सा मतलब है समान के साथ समान व्यवहार, मतलब समान कानून समान व्यक्तियों पर लागू होगा। ठीक है, कोई एक अपराध किसी व्यक्ति ने किया है, वही अपराध किसी दूसरे ने किया है, तो जो उस अपराध के लिए सज़ा है वो समान सज़ा ही दी जाएगी। ठीक है, तो एक लिया है हमने ब्रिटिश संविधान से, दूसरा लिया है अमेरिकी संविधान से, और दोनों को ही अनुच्छेद चौदह में डाला गया है। अनुच्छेद चौदह आर्टिकल फोर्टीन, ये क्या है? ये एक हमारा फंडामेंटल राइट है, और फंडामेंटल राइट ये कहाँ से लिए हैं? अमेरिका से लिए हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट आ जाता है आयरलैंड का संविधान। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, directive principles of state policy, DPSP जिसको हम बोलते हैं शॉर्ट में, ये कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। इसके अलावा राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की व्यवस्था, ये आयरलैंड के संविधान से प्रेरित है, और राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में साहित्य, कला, विज्ञान इत्यादि के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त व्यक्तियों का मनोनयन, जो राष्ट्रपति राज्यसभा में नॉमिनेट करते हैं मेंबर्स को, ये नॉमिनेशन की प्रक्रिया भी आयरलैंड के संविधान से ली गई है। अब ये ध्यान दीजिएगा ज़रूर कि हमने कैसे मिक्स एंड मैच किया है, है ना। एक ही आ, हमने लोकसभा, राज्यसभा, ये संसद की प्रक्रिया कहाँ से ली है? ब्रिटिश से ली है, ठीक है। लेकिन राज्यसभा के अंदर हमने जो नॉमिनेट करते हैं जो हमारे प्रेसिडेंट सदस्यों को, वो कहाँ से लिया है? वो आयरलैंड से। तो एक चीज़ के अंदर हमने ऐसी चीज़ डाल दी जो उस देश में नहीं है, किसी दूसरे में थी। अभी आप लोग ये क्वेश्चन बताएंगे कि राष्ट्रपति ये जो नॉमिनेट करते हैं, कितने सदस्यों को राज्यसभा में नॉमिनेट करते हैं और लोकसभा में कितने सदस्यों को नॉमिनेट करते हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा कनाडा का संविधान। यहाँ से हमने क्या क्या लिया है? तो यहाँ से सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था या फिर संघात्मक विशेषताएं। संघ का मतलब क्या होता है? संघ मतलब, संघ अगर हम वर्ड पर जाएं तो संघ मतलब होता है केंद्र। हमारे यहाँ कैसी व्यवस्था है? संघात्मक व्यवस्था है, केंद्र सरकार है पूरी कंट्री की, लेकिन शक्तियों का बंटवारा भी है, और उसमें भी शक्तियों का बंटवारा केंद्र और राज्यों के बीच तो है। राज्य अपना अलग देखते हैं, केंद्र पूरी कंट्री को संभालता है, लेकिन उसमें भी ट्विस्ट क्या है कि केंद्र सशक्त है। ठीक है, संघात्मक भी ऐसी व्यवस्था है कि केंद्र सशक्त है, ऐसा नहीं है कि ज़्यादा शक्तियाँ राज्यों को दी गई हैं। और वो क्यों नहीं किया गया, राज्यों को ज़्यादा शक्तियाँ क्यों नहीं दी गई हैं? क्योंकि फिर क्या स्टार्टिंग से ही हमने जब, जब इंडिया आज़ाद हुआ था, डिवीज़न हुआ था हमारा, तो उस टाइम पर क्या था, बहुत सारे रजवाड़ों को ज़बरदस्ती करके कुछ, किसी को मना फुसला के भारत में शामिल एक अखंड भारत बनाया गया था, है ना। तो अगर ज़्यादा शक्तियाँ राज्यों को दे दी जाती तो फिर राज्य के अपनी मन, अपनी मनमानी करते। कई राज्य ऐसे थे स्टार्टिंग से ही जो अलग होना चाहते थे, एक अलग देश के रूप में बनना चाहते थे, तो वो वाली सिचुएशन से बच सकें इसलिए केंद्र को ज़्यादा सशक्त बनाया गया है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि राज्यों को कुछ नहीं मिला है, राज्यों को भी शक्तियाँ दी गई हैं, केंद्र के पास भी शक्तियाँ हैं, बंटवारा है, लेकिन केंद्र ज़्यादा सशक्त है। और ये कहाँ से प्रेरित है? कनाडा के संविधान से। अगर लेक्चर थोड़ा बड़ा हो जाए तो क्षमा कीजिएगा, लेकिन इसमें जो वर्ड्स आ रहे हैं मुझे लगता है उन्हें एक्सप्लेन करना भी ज़रूरी है, क्योंकि कई लोग हो सकते हैं जिन्हें कई सारे वर्ड्स का मीनिंग ना पता हो, मतलब ना पता हो। और दूसरा एक शुद्ध हिंदी में थोड़े वर्ड्स होते हैं, मतलब हिंदी थोड़ी डिफ़िकल्ट वाली हो जाती है तो तब भी समझ में नहीं आता, तो इसीलिए। उसके अलावा कनाडा के संविधान से क्या लिया गया है? अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना। अवशिष्ट शक्ति कौन सी होती है? तीन लिस्ट हैं हमारे पास, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। हिंदी में बोले तो संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। इनमें संघ सूची में क्या है, केंद्र के पास जो जो केंद्र के पास शक्तियां हैं, किन विषयों पर काम कर सकता है। स्टेट सूची में, आ, स्टेट लिस्ट में जो राज्यों के पास शक्तियां हैं जिन विषय में काम करने की वो हैं। कंकरेंट में जो दोनों ही के ही अधिकार क्षेत्र में आती हैं। लेकिन हो सकता है कि कुछ विषय फिर भी कभी-कभी सामने आ जाएं जो इन तीनों ही सूचियों में ना मिले, तो फिर वो उन्हीं, उन्हीं विषयों को बोला जाता है अवशिष्ट शक्ति। तो ये डिसाइड किया गया कि अवशिष्ट शक्तियां हैं किसे दी जाएंगी, केंद्र को दी जाएंगी, क्योंकि केंद्र ज़्यादा शक्तिशाली है, तो इसीलिए केंद्र को दी गई है अवशिष्ट शक्तियां। कहाँ से लिया गया है ये? कनाडा से लिया गया है। फिर अवशिष्ट अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास हैं, वो तो वही चीज़ है। फिर फेडरेशन के स्थान पर यूनियन शब्द का प्रयोग किया गया है। संघ की इंग्लिश क्या होती है? फेडरल, है ना। तो लेकिन भारत के लिए फेडरेशन शब्द का यूज़ नहीं किया गया, यूनियन शब्द का प्रयोग किया गया है। यूनियन किस लिए? क्योंकि राज्यों को मिलाकर एक भारत बनाया, अखंड भारत बनाया, तो इसीलिए यूनियन शब्द का प्रयोग, और ये भी कनाडा से ही लिया गया है। उसके अलावा केंद्र द्वारा राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति, जो राज्यपाल नियुक्त किए जाते हैं राष्ट्रपति के द्वारा और केंद्र की, केंद्र सरकार की सिफारिश पर, ये हम कह सकते हैं, तो ये भी लिया गया है कनाडा के संविधान से। और फिर एंड में उच्चतम न्यायालय का परामर्शी न्याय निर्णय, ये भी कनाडा के संविधान से ही लिया गया है। फिर आते हैं ऑस्ट्रेलिया के संविधान पर। यहाँ से क्या क्या, तो समवर्ती सूची ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से प्रेरित है। व्यापार, वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता, ये जो हमें फंडामेंटल राइट के अंतर्गत दिया गया है आर्टिकल 19 में, ये हमें ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया है। प्रस्तावना की निहित भाषा और भावनाएं, ठीक है, प्रस्तावना जो है, जो भाषा हमने प्रयोग की है प्रस्तावना में, वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ही प्रेरित है। फिर केंद्र और राज्य संबंध, शक्तियों का विभाजन, व्यापार, वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता, रिपोर्ट रिपीट हो रहे हैं बहुत सारे वर्ड्स। फिर है संसद की दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये संयुक्त बैठक कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत आती है ये बताइए आप लोग। तो संयुक्त बैठक का प्रावधान ये भी ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ही प्रेरित है। फिर आते हैं जर्मनी के संविधान पर। जब हमने मौलिक अधिकार पढ़े थे, फंडामेंटल राइट्स, तो हमने देखा था कि आपातकाल पढ़ा था, उसमें भी देखा था कि आपातकाल के समय मौलिक अधिकार को स्थगित कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये जो प्रावधान है आपातकाल के समय राष्ट्रपति के द्वारा मौलिक अधिकारों को स्थगित कर देना, ये भी जर्मनी के ये जर्मनी के संविधान से लिए गए हैं। फिर है सोवियत संघ का, वर्तमान में जो रूस है उसके संविधान से हमने क्या लिया है, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मौलिक कर्तव्य, ठीक है, मौलिक अधिकार वो हमने लिए हैं।
अमेरिका से। डीपीएसपी आयरलैंड से। मौलिक कर्तव्य ये लिए हैं सोवियत संघ से, ठीक है। और प्रस्तावना में जो न्याय है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, ये तीन तरह का न्याय के बारे में बात की गई है प्रस्तावना में, तो वो चीज़ भी हमने ली है सोवियत संघ के संविधान से या फिर रूस के संविधान से। फिर आ जाते हैं जापान के संविधान पर, यहाँ पर से हमने लिया है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। फिर है फ्रांस का संविधान, जहाँ से गणतंत्र गणतंत्रात्मक स्वरूप जो है वो हमने लिया है। प्रस्तावना में जो स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व है, इसके आदर्श हमने फ्रांस की क्रांति से ही प्रेरित हैं, हमारे संविधान में लिए गए हैं। फ्रांस की क्रांति के यही तीन आदर्श थे ना, स्वतंत्रता, समानता और भाईचारा या फिर बंधुत्व, तो ये हमारी प्रस्तावना में भी हैं, तो ये वहीं से लिए गए हैं। फिर आता है दक्षिण अफ्रीका का संविधान, जिससे संविधान में संशोधन की प्रक्रिया लिया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, संविधान में संशोधन की प्रक्रिया ये कहाँ से प्रेरित है? दक्षिण अफ्रीका से, साउथ अफ्रीका से। और इसके अलावा राज्यसभा के सदस्यों का जो निर्वाचन होता है, निर्वाचन की जो पद्धति है, ये भी दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ही प्रेरित है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट विदेशी स्रोत जो हमारे संविधान में जिनकी झलक देखने को मिलती है। अब आते हैं क्वेश्चंस पर, और कोशिश कीजिएगा क्वेश्चन के आंसर आप पहले दीजिए क्योंकि हम सारा कुछ पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो पहला हमारा प्रश्न है, मौलिक अधिकार किस देश से लिए गए हैं? बताइए जल्दी से। हाँ बिल्कुल ठीक, ए अमेरिका से। मौलिक अधिकार हमने कहाँ से लिए हैं? अमेरिका से लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकल नागरिकता का प्रावधान कहाँ से लिया गया है? एकल नागरिकता में मैंने दोहरी नागरिकता का भी एग्जाम्पल दिया था, ठीक है, और वो हमारे अपोजिट था। हमने ये प्रावधान कहाँ से लिया है? जल्दी से बताइए। यस, बिल्कुल सही, ब्रिटेन से, ठीक है, एकल नागरिकता का प्रावधान ब्रिटेन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में शामिल मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से प्रेरित हैं? अब ये बताइए फटाफट से, मैंने तीनों को एक साथ रिवाइज भी करवाया था। मौलिक अधिकार अमेरिका, डीपीएसपी आयरलैंड और मौलिक कर्तव्य कहाँ से? रूस से, ठीक है। नेक्स्ट है, आपातकाल व्यवस्था किस देश से ली गई है? कहाँ से ली है? जर्मनी से ली है, ठीक है। आपातकाल व्यवस्था जर्मनी से ली है। और वित्तीय आपातकाल ये कहाँ से लिया गया है? अमेरिका से। फिर नेक्स्ट है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? जल्दी से बताइए क्योंकि बिल्कुल हमने अभी रिसेंट में इसको रिवाइज देखा है। कहाँ से संविधान संशोधन की प्रक्रिया? ये है दक्षिण अफ्रीका से। और संविधान संशोधन ये आर्टिकल 368 के अंतर्गत होता है, ठीक है। हमने कहाँ से इसको लिया? दक्षिण अफ्रीका से। फिर है, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की विचारधारा किस देश के संविधान से प्रेरित है? मैंने बताया था ना कौन से देश की क्रांति के ये तीन आदर्श थे, स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व। कहाँ के? फ्रांस के, ठीक है। फ्रांस के संविधान से हमने इन तीन शब्दों को अपनी प्रस्तावना में शामिल किया है। भारतीय संविधान की कौन सी विशेषता जापान के संविधान से प्रेरित है? बताइए जल्दी से, जापान के संविधान से कौन सी विशेषता प्रेरित है इन सभी में से? तो वो है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया।
राइट। गणतंत्रात्मक कहाँ से? फ्रांस से, है ना। मूल कर्तव्य ये रशिया से या फिर सोवियत रूस से, सोवियत संघ से। आपातकालीन उपबंध ये साउथ अफ्रीका से, याद हो गए। फिर नेक्स्ट है, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक निम्न में से किस देश के संविधान की विशेषता है? क्या होगा इसका आंसर? संयुक्त बैठक, ये प्रावधान हमने लिया है ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है। कहाँ से? ऑस्ट्रेलिया से। कौन सा प्रावधान? संयुक्त बैठक का। भारत शासन अधिनियम 1935 ने भारतीय संविधान को कौन सी विशेषता प्रदान की? इनमें से कौन सी विशेषता है? चलिए एक एक करके देखते हैं सारी ही। वित्तीय आपात कहाँ से लिया है हमने? अमेरिका से लिया है। नीति निर्देशक सिद्धांत ये कहाँ से लिए हैं? आयरलैंड से लिए हैं। एकल नागरिकता कहाँ से ली है? ब्रिटिश, है ना, ब्रिटेन के संविधान से लिया है। तो बचा कौन सा? संघीय तंत्र, ये कहाँ से हमने लिया है? 1935 के भारत शासन अधिनियम से। और फिर हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज का, सोवियत संघ के संविधान से प्रेरित भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शामिल की गई न्याय की अवधारणा में निम्न में से कौन सा शामिल नहीं है? क्या पूछा है? कौन सा शामिल नहीं है? तीन तरह के न्याय के बारे में प्रस्तावना में बात की गई है ना, और कहाँ से ये प्रेरित है? सोवियत संघ के संविधान से। तो इनमें से कौन सा वो न्याय नहीं है? तो सामाजिक न्याय है, आर्थिक न्याय है, राजनीतिक न्याय भी है। रणनीतिक न्याय जैसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो आसानी से एलिमिनेट कर सकते हैं। आंसर क्या होगा? डी, रणनीतिक। तो आज का ये टॉपिक हमारा ख़त्म होता है और आप अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। और ये सभी क्लासेस आपको देखने को मिलती हैं चैनल पर। इसके साथ में Online Study Point 2.0 जो है वहाँ पर साइंस की क्लासेस भी शुरू हो चुकी हैं, सर पढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छी चल रही हैं, तो आप भी जाकर उसको ज्वाइन कर सकते हैं और OSP 2.0 को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही अगर PDF चाहते हैं तो टेलीग्राम पर चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और मैं आज के इस लेक्चर को ख़त्म करूंगी with this beautiful quote, great things never come from comfort zone. तो कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए और जो भी कर रहे हैं उस, उसमें अपना 100% दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this. जय हिंद।